जय हिंद सभी को। आपको पता है कि एयरफोर्स 19 जुलाई फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम हो चुका है। अभी आज पेपर में थोड़ा सा लेट में लेकर आया हूँ, लेकिन सारे क्वेश्चंस हम लेकर आए हैं। ये नहीं कि हाँ इंग्लिश के क्वेश्चन नहीं है, दो चार जीके के क्वेश्चन, सारे क्वेश्चंस यहाँ पे हैं। बस आपको पूरा आपको देखना है और देख कर ही पेपर सेकंड शिफ्ट का देने जाना, और थर्ड शिफ्ट का कोई भी पेपर नहीं है, फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में पेपर होगा। देखो एक क्वेश्चन आया था साथ फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन, तो फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन ग्यारह सौ इक्यानवे और सेकंड बैटल ग्यारह सौ बानवे हुआ था, ये आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद में क्वेश्चन आता है डीआरडीओ के चेयरमैन कौन है, ठीक है। तो आपको पता है डीआरडीओ के चेयरमैन कौन है, आप अच्छे से जानते हो इस समय डीआरडीओ के चेयरमैन कौन है, ठीक है, डॉक्टर समीर बी कामत, ठीक है। इंग्लिश के क्वेश्चन पूरे नीचे हैं, सारे इंग्लिश के क्वेश्चन ले आए हैं आज, ठीक है। कुचिपुड़ी नृत्य कहाँ का है, आंध्र प्रदेश का है, कल आया था असम का और गुजरात का। इम्पेशियंट का क्या बताना था, एडवर्ब बताना था, इम्पेशेंटली हो जाएगा, आपको पता है। गवर्नमेंट बाय वन ऑटोक्रेसी, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। यहाँ पे देखो चार मीनार किसने बनाया, आपको पता है कुतुब शाह ने बनवाया था, हैदराबाद में है। राजपथ का दूसरा नाम कर्तव्य पथ है, ठीक है, याद रखना कर्तव्य पथ, ये आया था एग्जाम में। और चंडीगढ़ एयरपोर्ट का दूसरा नाम शहीद भगत सिंह एयरपोर्ट, ये आया था एग्जाम में। इनलाइटेंड का एंटोनिम था इग्नोरेंट, शायद ऑप्शन नंबर सी ही था, ठीक है। और कंडेम्ड का एंटोनिम था प्रेज, ठीक है। इस समय तो यही पढ़ा रहा हूँ मैं आपको, बताइए लाइव क्लास शाम को होती है। और नेक्स्ट यहाँ पे एक था सर कंफर्टेबल, चार वर्ड मीनिंग थे जिसमें कंफर्टेबल ही सही था, ठीक है, तो कंफर्टेबल की आई थी। उसके बाद में ये पूरा क्वेश्चन ये हैड वाला मुझे मिला था, लेकिन मैंने केवल उसका रूल यहाँ पे निकाल के लिख दिया है ये हैड प्लस वर्ब की कौन सी फॉर्म, थर्ड फॉर्म, तो क्या होता है वुड हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, ठीक है, वुड हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। ये आपको पता है। एक आया था अड़तीसवां फिल्म फेयर बेस्ट मूवी ऐसे कुछ करके था, तो ये आप देख लेना, इस पे क्वेश्चन एक था, ठीक है। और उसके बाद में एक पैसिव था तो कैन करके था, तो वहाँ पे हो जाएगा आपका can be, can be plus verb की थर्ड फॉर्म, और एक ही ऑप्शन में था, ये हो जाएगा। तो ये सारे इंग्लिश के पेपर थे, और जो भी आपका जीके था, और उसके बाद में टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन था और एक एलसीएम का क्वेश्चन था, ये बहुत ही ईजी होते हैं, ठीक है। तो पेपर रिपीट हो रहे हैं भैया, पेपर प्रीवियस ईयर जो भी हो रहे हैं उनको लगा कर जाओ, वीडियो को देख कर जाओ, ठीक है। और जिनका भी अभी सेकंड शिफ्ट में एग्जाम है उनके लिए बेस्ट ऑफ लक, आगे आप प्रिपरेशन करते रहो। कट ऑफ बहुत ही अच्छी कट ऑफ जाएगी, कट ऑफ ना तो ज़्यादा जाएगा ना कट ऑफ बहुत ही कम जाने वाली, एकदम मॉडरेट रहने वाला पेपर आपका बहुत ही स्कोरिंग हो रहा है, ठीक है। तो ये सोच कर मत रहना कि कट ऑफ कम जाएगा, ठीक है, बस आप मेहनत करते रहो, बाकी चीज़ों की बात करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, love you all, take care, bye bye.